प्रकनों से एक बड़ी खबर आ रही है डेपटी सीम ब्रिजेश पाटक की चापे मारी में बड़ा खुलासा चापे मारी के दौरान 16 करोड 40 लाग की एकस्पायरी दवाई मिली है और करोड की दौर आप के दोड़ान 16 का पर और वीडियो अप्र खुलासा चापे मारी करोड की दवाईया अस्पालों तक पहुची ही नहीं करोडों की दवाईया को दाम में रखी एकस्पार हुई मेडिकल कॉर्परेशन ने दवाईयास पाल नहीं बीजी डेपटी सीम ने कुछ रिपोर्ट तलब की है उत्तर प्रदेश में स्वाफ्त ब्युफ्ता को बहतर करने के लिए लगातार कारवाई चल लिए स्वाफ्त मंत्री पर जिस पार्टा कमारे साथ है चापे मारी किये बड़ी मात्रा में एक्सपार दवाई कि आज आपने चापे मारी क्या क्या मि पहुच रही है इस बात की जानकारी करने के लिए आज जब हम मेटकल सप्लाई कारपरेशन के गो डाउन पहुचे तो वहां पर बड़ी मात्रा में हमें एक्सपार दवाईयां मिली उनके जो पोर्टल्स हैं जो उनके कंप्यूटर पर दर्श थी ऐसी लगभग साले 16 करोन से अधिक की दवाईयां एक स्पार हमें मिली फिर जब हमने एक एक दवाई का निरिछन किया तो बड़ी संथ्या में दवाईयां थी सभी के सेंप्ल को एकत्र कर लिया गया है और हमारे साथ जांच में चिकिस्ता भी भाग के सच्चिव प्रांजल यादो भी गये थे हमने एक एक वरिष्टा दिकारी को हमारे साथ आज भेजे हैं आपने कारवाई के लिए पत्र भी लिग दिया है जांच के लिए और हमने जब पूरी तरह से उसकी जांच परताल की तो पता चला कि लगबख साड़े सोला करून की दवाईयां एस्पायट हो गए जो गोड़ी आज हम खाँ 26-27 महीने बाद छूटें और उन्होंने कहा कि जो बीजेपी ने किया उसको कभी नहीं बोलेंगे तेसल यह उनक्या वर्जन हो सकता हमारा मानना है कि कानून के तहट सभी बराबर हैं और कानून अपना काम करेगा जो भी कानून तोड़ेगा उसे खिलापकड कारवाही होगी इन बिट्मिन नयाइपालिका का पूरा समान हम सब करते हैं समीधान के दृष्टे नयाइपालिका सर्वो पर है जो भी आदेश मानी नया लेका आएगा हम उसको अनपालन करें